हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। एक बार फिर से आज दिनांक 8 सितंबर 2020 में मैं आपको स्वागत करता हूं। House of God believer church आपका स्वागत करता है। प्रभु यीशु मसीह का परिवार में आपका स्वागत है। मैं धन्यवाद करता हूं यूनाइटेड क्रिश्चियन फोरम के लिए, विशेष धन्यवाद करता हूं रिवाइज वर्शिप टीम जो कि आज डेली मन्ना आप तक पहुंचा रही है। आज जब आप सुबह उठेंगे तो आप अपने फेसबुक पे जाइए और रिवाइज वर्शिप पेज पर ओपन करिए, आपको Rev.Sunil Masih के द्वारा आज का वचन सुनाया जा रहा है जो कि दिनांक 8 सितंबर 2020 के लिए है और जो कि हमारा आज शुरू हो रहा है मत्ती 8 बाब और उसकी 1 2 3 आयत पे आज मैं आपसे बातचीत करना चाहता हूं। और एक विशेष बात है जो कि एक कोढ़ी का रोगी को परमेश्वर ने चंगा किया, मेरे यीशु ने चंगा किया है। और इस प्रकार से लिखा, जब वह उस पहाड़ से उतरा तो एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली। बड़ी भीड़, आज भी भीड़ लोगों को पसंद है। मेरा अजीज़, भीड़ भीड़ भीड़। मैं कहना चाहता हूं कि एक चर्च है जिसके अंदर गैदरिंग 2000 लोगों की है। लोग कहते हैं हम तो उस चर्च में जाते हैं जिसमें 2000 लोग आते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि मैं तो उस छोटे चर्च में जाता हूं जो बाइबल में लिखा है, हे छोटे झुंड मत डर, 10 परिवार है तो दसों का उद्धार हो गया है। क्या मैं पूछना चाहता हूं, इतनी बड़ी कलीसिया का उद्धार हुआ? यहाँ पे भीड़ की बात हो रही है। मेरे अजीज, आपका चरवाहा आपको देख पा रहा है, आपके घर आता है। मुझे अच्छा लग रहा है कि आपका चरवाहा आपकी चरवाही करे, आपको आशीष दे। मैं इस बात पे नहीं जाना चाहता। मैं बात कर रहा हूं कि बड़ी भीड़ यीशु के पीछे होली जब वो पहाड़ से उतरा, लेकिन उस भीड़ को में से एक का भी उद्धार नहीं हुआ, एक भी चंगा नहीं हो रहा है। क्यों भैया इतनी बड़ी भीड़? ये भीड़ कौन सी भीड़ थी? तमाशा देखने वालों की, खाना खाने वालों की, लालची लोगों की, ड्रामा देखने वालों की। लेकिन मेरे अजीज, इस भीड़ में से आप अलग चलेंगे, क्योंकि लिखा है जो एक बड़ा रास्ता है, चौड़ा रास्ता है जिसमें बड़ी भीड़ जा रही है, एक सकरा रास्ता है जिस जो कि सर को लेके जाता है। मैं कहना चाहता हूं ये कोढ़ी व्यक्ति सकरे रास्ते पे चलने वाला व्यक्ति है। और ये एक काम किया इसने, ये यीशु के पास आया। दूसरी आयत में लिखा है, और देखो एक कोढ़ी ने पास आकर उसे प्रणाम किया और कहा, हे प्रभु, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। यीशु ने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं कि तू शुद्ध हो जा। इसी कोढ़ी के बारे में मरकुस में लिखा है, लूका की पुस्तक में लिखा है कि कोढ़ी आया भागता हुआ और मुंह के बल गिरा और उसे प्रणाम किया और कहा कि मैं, तू अगर चाहे, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर दे। मेरे अजीज, मैं कोढ़ी व्यक्ति की बात कर रहा हूं। आज अगर कोढ़ी व्यक्ति को आपके पास भीख मांगने आ जाए तो आप यूं करके दान डालते हैं दूर से कि टच ना हो जाए। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस कोरोना वायरस ने एक दूसरे को छूने को से दूर भाग रहे हैं, मुंह पे मास्क लगा के भाग रहे हैं, लेकिन मेरा यीशु मसीह ने इसे छुआ, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। ये एक व्यक्ति, इतनी बड़ी भीड़ हो सकता है 10,000 की हो, 20,000 की हो, 2,000 की हो, एक लाख लोगों की भीड़ हो, लेकिन एक व्यक्ति का उद्धार हुआ, एक ही व्यक्ति चंगा हुआ। क्यों? मेरे अजीज, मैं आज की सुबह आपसे पूछना चाहता हूं, क्यों? क्योंकि ये यीशु के पास आया। आप चर्च जाते हैं, बहुत अच्छी बात है, अच्छा सूट पहनते हैं, अच्छे कपड़े तैयार करते हैं, गाड़ी में बैठ के जाते हैं, टाइम से बेटाइम जाते हैं, लेकिन क्या आप यीशु के पास जा रहे हैं या पादरी साहब से मिलने जा रहे हैं या लोगों से मिलने जा रहे हैं? आज मैं आपसे कहना चाहता हूं, यीशु के पास आ जाओ। यीशु मसीह कह रहा है, एक कदम तुम मेरे पास आओ, मैं 99 यार्ड तुम्हारे पास आना चाहता हूं। मेरे अजीजों, ये कोढ़ी व्यक्ति है, इसके पास से पस गिर रहा है, कोढ़ में से, ये नहा नहीं सकता, खून बह रहा है, पस बह रहा है, बदबू मार रहा है। और इसने एक बात भी कह रहा होगा, पुराने जमाने में ये भी था, जो कोढ़ी होता था वो कहता था मुझे कोढ़ है, मुझे कोढ़ है, मुझे कोढ़ है, तो लोग उससे दूर चलते थे क्योंकि वो अशुद्ध होता था। इसीलिए उसने कहा यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। मेरे अजीजों, मैं पूछना चाहता हूं, क्या आप शुद्ध हैं? इसका तो कोढ़ दिख रहा है, बदबू मार रहा है, पस निकल रहा है, आपके अंदर भी एक कोढ़ लगा हुआ है, बुराई करने का कोढ़, किसी का कोढ़ बाहर फूटा है, किसी का कोढ़ अंदर फूटा है, व्हाट्सएप चैटिंग करने का कोढ़, फेसबुक में तमाम लाइक करने का कोढ़। क्या आप प्रभु यीशु मसीह को लाइक कर रहे हैं या दुन-, संसार को लाइक कर रहे हैं? संसार की भीड़ तो चल रही है शैतान के पीछे, और ये वो लोग यीशु के पीछे नहीं चल रहे थे, ये तमाशा देखने वालों की भीड़ थी। मैं कहना चाहता हूं, एक व्यक्ति जो कि यीशु के पास आया, लिखा बड़ी भीड़ का सैलाब का सैलाब चला, लेकिन एक व्यक्ति यीशु के पास आके पांव पे गिर गया और सलाम कर रहा है। मेरे अजीज, आप यीशु मसीह के पास आ जाइए, यीशु मसीह के पास आएंगे, आपके घर में शांति आ जाएगी। मैं कहना चाहता हूं, एक सुबह मैं टीवी देख रहा था, मेरे पैर छोटे से स्टूल के ऊपर रखे हुए हैं, सोफे पे बैठा हूं। मैं अपनी पत्नी से बोला कि जरा प्लीज मैडम मेरा रिमोट उठा दीजिए टीवी का। तो मेरी पत्नी ने क्या, क्या कहा पता आपको? क्या तुम्हारे को कोढ़ हो गया, अपना आप उठा के ले लो भैया रिमोट। मैं कहना चाहता हूं, क्या आपको कोढ़ हो गया गाली देने का? क्या आपको झूठ बोलने का कोढ़ लगा हुआ है? मैं कहना चाहता हूं, आज की सुबह जुआ खेलने का कोढ़ लगा हुआ है, पत्नी को धोखा देने का कोढ़ लगा हुआ है, बच्चे माँ बाप का अनादर करते हैं कोढ़ लगा हुआ है। कोढ़ी हो चुके हैं आप, आपका कोढ़ दिखता नहीं है, लेकिन मेरा यीशु मसीह देख रहा है आप कोढ़ी हैं। हालेलुया। आपको ऐसा कोढ़ लगा हुआ है कि आप झूठी बोलते रहते हैं, आप बुराई करते रहते हैं। ये कोढ़ अगर आप चाहते हैं इस कोढ़ से बचना, इसलिए आप हार्ट पेशेंट हो गए, बीपी पेशेंट हो गए, शुगर की प्रॉब्लम है, आपके पास स्किन प्रॉब्लम है, आपके पास डिप्रेशन की प्रॉब्लम है, आपको हार्ट की प्रॉब्लम हो चुकी है, आपको चल नहीं पाते, कारण आप कोढ़ी हैं। कौन सा कोढ़? पाप का कोढ़ लगा हुआ है। और आप चाहते हैं कि ये कोढ़ खत्म हो जाए, तो मेरे अजीजों, यूहन्ना फर्स्ट जॉन फर्स्ट चैप्टर उसकी नाइन वर्स में लिखा है, यदि पापी अपने पाप को मान ले और छोड़ दे तो मेरा स्वर्गीय पिता हमारे पापों को क्षमा करने योग्य पिता है। और मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि ये कोढ़ी आया और पैरों के बल गिर, मुंह के बल गिर पड़ा और यीशु मसीह से बोला, यदि तू चाहे तो मेरा कोढ़ शुद्ध कर दे, क्योंकि ये जानता था मैं एक पापी हूं, मैं अशुद्ध हूं, मैंने पाप किए हैं, इसलिए कोढ़ी हूं। और पाप कोढ़, कोढ़ को दर्शाता है, कोढ़ पाप को दर्शाता है। मेरे अजीज, आपको कौन सा कोढ़ लगा हुआ है दिखता नहीं है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को अपने घर नहीं आने देता जो दारू है, शराब पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं। मैं कहता हूं भाई मेरे घर मत आना, क्योंकि उन्हें कोढ़ लगा हुआ, वो कहते हैं हम शराब के बगैर शाम को रह नहीं सकते, बगैर स्मोक करे हम अपने वॉशरूम में नहीं जा सकते। मेरे अजीज, मैं ऐसे लोगों को अपने घर नहीं बुलाता, क्योंकि हमें ये कोढ़ से हम हट चुके हैं। 2005 12 दिसंबर 1 बजे हमें कोढ़ से हमने नहा लिए हैं। और मेरे यीशु मसीह ने मुझे जो आज्ञा दी थी, मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट है, हमने मन फिराया, यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लिया अपनी पापों की क्षमा के लिए, इसलिए हमारे कोढ़ धुल गए। अगर आप चाहते हैं अपने वस्त्र धोना, अपने क-, कपड़े को धोना, अपने जीवन को धोना, यीशु मसीह के पास आ जाइए। जैसे एक कोढ़ी आया और शुद्ध होके गया, आप भी शुद्ध हो सकते हैं। आज की सुबह यीशु मसीह इस वचन से आपको आशीष दे। Praise the Lord.
आइए हम सब प्रार्थना में चलेंगे पास्टर साहब के संग। उनका साथ देने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।
अपनी आंखों को बंद करें। मैं मिसेस विलेंसिया एंडरसन अपनी मदर इन लॉ के साथ आपके लिए प्रार्थना करने जा रहा हूं, क्योंकि बाइबल कह रही है दो जन एक मन होकर प्रार्थना करेंगे, जो कुछ धरती बांधेंगे स्वर्ग में बन जाएगा, स्वर्ग धरती पे खोलेंगे स्वर्ग से खुल जाएगा। आज हम दोनों एक मन हो जा रहे हैं। प्रभु यीशु मसीह जितने लोग अपने इस वचन को सुना है, इस वचन में बने हुए हैं, प्रार्थना में बैठे हैं, प्रभु आज उनका कोढ़ जा रहा है। लोग पूछते हैं हमें कौन सा कोढ़ है? मैं कहता हूं हाँ, आपको कोढ़ है, आपको झूठ बोलने का कोढ़ है, आपको गंदी फिल्म देखने का कोढ़ है, आपको गलत चैटिंग करने का कोढ़ है, आपको गाली देने का कोढ़ है, आपको गड़बड़ी करने का कोढ़ है, आपने बुराई करने का कोढ़ है। आज यीशु के पास आ जाएं। जिस प्रकार से कोढ़ी आया, वो भीड़ की भीड़ चल रही है, सैलाब का सैलाब है, लेकिन एक व्यक्ति आया जिसने मुंह के बल गिरा और कहा मैं चाहता हूं कि तू मुझे शुद्ध कर दे। आज प्रभु यीशु मसीह के पास आ जाइए और कहिए प्रभु मुझे शुद्ध कर दे, तो आज यीशु मसीह आपको शुद्ध करने जा रहा है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु उन लोगों के लिए जो इस प्रार्थना में हमारे साथ जुड़े हुए हैं, यदि वो अपना हाथ रखें उस जगह पर जहां उनको दर्द है, जो चीज़ सुन हो गई, काम नहीं कर रही है, कान से सुन नहीं पा रहे हैं, जीभ से बोल नहीं पा रहे हैं, आंखों से देख नहीं पा रहे हैं, प्रभु आज आप आंखें लोगों की ठीक कर रहे हैं। आज जबान से ठीक बोलने पा रहे हैं, कान से सुनने पा रहे हैं। एक बड़ी गवाही हम कल सुनने पाएंगे, आज ही सुनने पाएंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने उनके जीवन में कैसे कैसे बड़े काम किए हैं। आज तमाम लोगों का कोढ़ से शुद्ध हो रहे हैं। प्रभु आपने मेरा कोढ़ शुद्ध किया है, मुझे शुद्ध बनाया है, जैसे आप शुद्ध थे, आप पवित्र, आपने मुझे पवित्र बनाया है। मैं धन्यवाद करता हूं प्रभु यीशु मसीह अपने अजीज गिलबर्ट पॉल साहब के लिए, उन्हें आपने आशीष दी है, बुजुर्ग अवस्था में संभाल के रखा उनके परिवार को। प्रार्थना करते हैं सोलन से सिस्टर मधुबाला परिवार के लिए हम प्रार्थना करते हैं। मैं अपनी माता जी के संग मिलकर बरेली में एक एक पासवान के लिए, एक एक कलीसिया के लिए, विशेष United Christian Forum pastor Sushil Masih के लिए हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु यीशु मसीह pastor Eric, pastor Sumit, pastor Raju के लिए United Christian Forum, House of God Believer Church, Revive Worship जो कि प्रभु यहाँ से चल रही है और लोग आशीषित हो रहे हैं, वचन दिया जा रहा है, फैलाया जा रहा है पूरी दुनिया में। प्रभु बड़ी मदद कर। प्रार्थना करते हैं, आज भारत देश पूरी दुनिया में कोरोना फैला हुआ है। आज यीशु के नाम से इसी समय कोरोना को हुक्म देते हैं, यीशु के नाम से को नरक में भस्म हो जा।
Yes, Jesus.
हम प्रार्थना करते हैं जो बीमार हैं, विशेष उनके विश्वास को अपने विश्वास से मिलाता हूं, आप उन्हें अभी चंगा कर रहे हैं। मैं भाई राकेश, भाई संजय हेंडरसन, मैं प्रार्थना करना चाहता हूं प्रभु यीशु मसीह तरसीम कौर सिस्टर के लिए जम्मू से मैं प्रार्थना करना चाहता हूं। बॉम्बे से जो भाई हमारे से रिक्वेस्ट डालिए प्रार्थना के लिए, हम प्रार्थना करते हैं सिस्टर बीबो के लिए जो कि जयपुर से हैं। हम प्रार्थना करते हैं उनकी बेटी जब एम्स में है उनके लिए हम प्रार्थना करना चाहते हैं आज की सुबह अपने अजीज सिस्टर अनुपमा के लिए, उनके बच्चों के लिए आशीष दे, कल्याण कर। आज की सुबह हम प्रार्थना करना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह, जितने लोग ये चाहते हैं कि हमारे परिवार को आशीष मिले, आज मैं उन सब परिवारों के लिए जो सुन रहे हैं प्रभु, उनके परिवार में कल्याण कर, शांति आ जाए। यीशु मसीह, इस छोटी विनती को आपके चरणों में लाता हूँ, यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन।
Amen.